साथियों, आप सभी को एक मोटिवेशन भरी कविता, एक उत्साह भरी कविता आप सभी के बीच प्रस्तुत करना चाहता हूं। आप सभी इस चीज को सुनकर उत्साह से भर जाएंगे और किसी भी काम को करने के लिए आप अपनी पूरी जान झोंक देंगे, पूरी लगन से उस काम को करेंगे, यानी सफलता पाने को आप मजबूर हो जाएंगे। ऐसी कविता आप सभी के बीच प्रस्तुत करना चाह रहा हूं। और मैं एक व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति की बात करना चाहता हूं जो अगर चाह ले तो पहाड़ भी हिला सकता है। तो ऐसी ही कविता को मैं आप सभी के बीच प्रस्तुत करना चाहता हूं, जिससे आपके रोए तक खड़े हो जाएं और लगे कि हां, अब तो मंजिल पाना है, अब मंजिल के बिना कुछ नहीं, मेरा जीवन केवल सफलता है। तो दोस्तों, इसी लाइनों को हम आप सभी के बीच प्रस्तुत करना चाहता हूं और ये लाइनें हमारे प्रिय कवि रामधारी सिंह दिनकर की हैं और रसमरथी की कुछ पंक्तियां हैं जिनको मैं अपनी वाणी से आप सभी के बीच प्रस्तुत करना चाहता हूं, आप सभी को सुनाना चाहता हूं। अगर अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट हमारे लिए आप लोग छोड़ दीजिएगा। तो दोस्तों, सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, समस्याओं को गले लगा लेते हैं। ऐसे वीर पुरुष होते हैं जो आ रही हैं समस्याएं तो उनको भी गले लगा लेते हैं। तो कहता है कवि, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं, मुख से न कभी उफ कहते हैं, मुख से कभी उफ कह ही नहीं सकते हैं। अगर आप भी वीर हैं तो आप कभी भी अपनी समस्याओं को किसी से जाहिर मत करिए। अगर समस्याएं हैं तो आप उनसे लड़िए। मुख से न कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण आ गहते हैं, जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को, बढ़ खुद विपत्ति पर छाने को। है कौन विघ्न ऐसा जग में। कवि कहना चाहता है कि कैसा कौन विपत्ति है, कठिनाई ऐसी कौन सी है जो एक वीर पुरुष नहीं सह सकता है। अगर आप भी वीर हैं तो आप भी ऐसी समस्याओं को सहने के लिए खड़े हो जाइए, एक सफलता पाने के लिए अपनी दम को झोंक दीजिए। मैं कहना चाहता हूं, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में। ऐसे वीर नर के दिमाग में कौन सा ऐसा विघ्न है जो थोड़ी देर के लिए भी ठहर सकता है? कोई नहीं है। मैं तो मानता हूं ऐसा कोई विघ्न है ही नहीं जो एक उत्साह से भरे हुए व्यक्ति के अंदर टिक सके थोड़ी देर के लिए भी। तो कवि यही कहता है, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़, पर्वत के जाते पांव उखड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है, पत्थर पानी बन जाता है। दोस्तों, गुण बड़े एक से एक प्रखर, गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर।
गुण एक बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियारी हो, वर्तिका बीच उजियारी हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है। अपनी आप बुद्धि नहीं खोलोगे तो सफलता क्या कुछ नहीं मिलने वाला है। अपना विवेक खोलिए और देखिए क्या आपके लिए सही है और क्या आपके लिए गलत है। किस जगह से जाऊं तो रास्ता नजदीक लगेगा, मंजिल जल्दी मिल जाएगी, कौन सी मेहनत से करूं तो हमको सफलता बहुत शीघ्र मिल जाए। दोस्तों, पीसा जाता जब इच्छुदंड, पीसा जाता जब इच्छुदंड, झरती रस की धाराखंड। अब इच्छु क्या है? तो इच्छु है गन्ना। पीसा जाता जब इच्छुदंड, झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार, जब मेहंदी को पीसा जाता है बहुत प्रहार सहती है, तब कहते हैं कि मेहंदी जब सहती है प्रहार, बनती ललनाओं का सिंगार। ललनाओं क्या होती? माता, ठीक है। लल्ला होता है पुत्र और ललनाएं क्या होती हैं? माताएं होती हैं। तो कहता है मेहंदी जब सहती है प्रहार, ललनाओं का बनती सिंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं, जब फूल को सुई से पिरोया जाता है, सुई चुभोई जाती है, जब फूल पिरोए जाते हैं तब उनको गले लगाते हैं, हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ? वसुधा का नेता कौन हुआ? भूखंड विजेता कौन हुआ? नवधर्म प्रणेता कौन हुआ? कौन हुआ? जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। कभी आराम नहीं है, विघ्न भी आ रहे हैं तो उनमें भी हम नाम करने का जज्बा रखते हैं। हम ऐसे वीर पुरुष हैं और आप भी ऐसे वीर पुरुष हैं, आपके अंदर वो जज्बा है कि आप पहाड़ से पहाड़ हिला सकते हैं। दोस्तों, जब विघ्न सामने आते हैं, मैं विघ्न की एक कहानी कवि के माध्यम से प्रस्तुत करना चाहता हूं कि जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं। विघ्न आ गई, आप किसी भी खुशहाली में व्यस्त थे, आप एकदम से पता चला कि कोई विघ्न आपके सामने आ चुका है, कि कठिनाई, एक पीड़ा आपका इंतजार कर रही थी और आपके सामने प्रस्तुत हो चुकी है आपके सामने। अब आपको कैसे उसको फेस करना है, तो समझिए वीर पुरुष की कहानी क्या है। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोरते हैं पल पल, मन को मरोड़ते हैं पल पल, तन को झंझोरते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। सतपथ यानी सही रास्ते में लगाकर ही आपको जाएंगे। अभी तो आप बढ़िया खुशहाल जीवन जी रहे हो, लेकिन गलत भी काम हो रहे, कुछ भी हो रहे, ठीक है, लेकिन जैसे ही आपको पता चलेगा विपत्ति आई है तो एक सही रास्ते पे चलने लगोगे। ये भी बिल्कुल सच्चाई है। तो एक आगे की लाइन है कि वाटिका और वन एक नहीं, वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधड़ आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, पौरुष के हैं, चाहे वर्षा आए अंधड़ आए, तो पौरुष की पहचान कब होगी? इन्हीं जब कठिनाइयां भी आ जाएं तब पौरुष की पहचान होती है। तो यही कवि कहना चाहता है, वर्षा अंधड़ आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में प्रसून ना मिलते हैं, वन में फूल नहीं मिलते हैं और बागों में ना साल खिलते हैं। तो ये कहता है वन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में साल ना मिलते हैं, कंकरियां जिनकी सेज सुधर, छाया देता जिनको अंबर। ऐसे वीर पुरुष को कंकड़ियां उनकी सेज सुधर होती है, कंकड़ियों पे ही सो जाते हैं। कंकड़ियां जिनकी सेज सुधर, छाया देता केवल अंबर, विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती हैं, जो लाछा ग्रह में जलते हैं, जो लाछा ग्रह में जलते हैं, वो ही सूरमा निकलते हैं, वो ही सूरमा बनते हैं। दोस्तों अगली लाइन बहुत ही अच्छी है और काफी आपको उत्साह से भर देगी, बहुत ध्यान से सुनिएगा। बढ़कर विपत्तियों पर छा जा, कैसी भी विपत्तियां हो आपको उनसे उन पे हावी होना है, या विपत्तियों को आप पे हावी नहीं होना है। तो बढ़कर विपत्तियों पर छा जा, मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे, जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं तेज भयकारी है, तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है, क्या कर सकती चिंगारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। तो दोस्तों ये कविता अगर आपको अच्छी लगी है तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।